दोस्तों जोती मोडिया को इसलिए गाली दी जा रही है क्योंकि उसने पने पती को छोड़ दिया है महीं दूसरी और पाकिस्तान से आई सीमा हैदर के नाम पर मोहबत की दुहाई जब की सीमा भी अपने पती को छोड़ कर आई है सीमा हैदर बिना पास्पोर्ट के देश में आई है क्या उसकी खिलाफ इसलिए कारवाई नहीं हो रही कि वो जिसके पास आई है वो सचिन है सोचो सचिन की जंगह मोहमत सादम होता तो अब तक एनेस से लग गया होता और मीडिया मोहबत का गुनगान की जंगह आतंकी स्टोरी लिख रही होती नमस्कार दोस्तों मैं हिमान सी कशप आपके साथ आप देख रहे हैं जनता क्यवास सीमा हैदर उम्र 27 साल और 4 बच्चे 5 वी पास होकब फराटेदार इंगलिश बोलना कम्प्यूटर चलाने में बहुत अच्छी नोलिज होना 5-5 पासपोर्ट होना 3-3 मोबाइल फोन का होना सिमकार पाये जाना और भाई का पाकिस्तान सेना में होना पाकिस्तान से दुबई, दुबई से नेपाल चुपके से नेपाल के रास्ते भारत आना और आत ही तुरंट साड़ी नमस्ते अभिवादन सादगी वे भारते परिवेश में ढल जाना फराटेदार हिंदी वे अंग्रेजी बोलना उर्दु का एक लफ्ज भी जुबान पर नहीं आने देना ये कोई पाकिस्तानी साजिस हो सकती है मीडिया इंटर्व्यू कर रहा है ये कोई उस्तम मनाने का विशे नहीं गंभीर चिंता का विशे है दोस्तों सीमा पाकिस्तान से भारत आती है पाकिस्तान से दुबई जाती है दुबई से नेपाल आती है चार बच्चों के साथ नेपाल से भारत भी आ जाती है दोस्तों ये स्टोरी सब ने सुन रखी है कुछ नया नहीं है इसमें कुछ लोग सीमा हैदर के कदम की सराहना कर रहे है वहीं कुछ लोग उन पर सवाल भी उठा रहे है दरसल सीमा हैदर जिस तरीके से भारत आई उसको लेकर कई तरह की बाते हो रही है और होनी भी चाहिए सीमा हैदर के पास कई पासपोर्ट मिले है जो कई तरह के संधे पैदा करते है दोस्तों माना अगर सीमा को अपने प्यार के लिए भी भारत आना था तो गैर कानूनी तरीका क्यों अपनाया दोस्तों इस लव स्टोरी को साइड में रखकर देखा जाये तो ये एक देश के लिए चिंता का विशह है और तो और सीमा पकडी नहीं गई थी वो जिससे मिलने जिसके साथ रहने वो उस इंसान सचीन के साथ रह भी रही थी पर गलती से सचीन ने वकील के सामने अपना मुँ खोल दिया जब उसने डोक्रुमेंट दिखाया तो पता चला वो पाकिस्तानी है फिर पुलिस को बताया या जिसने भी बताया फिर यहां से कहानी इसकी शुरू होती है तमाम न्यू चैनल्स इंटर्व्यू लेने लग गए इनकी प्रेम कता सुनाई जा रही है दिखाई जा रही है दोस्तों 13 मैं को वैं भारत पहुंची दी 4 जुलाई को नोईडा में सीमा हैदर के पाकिस्तानी होने का खुलासा हुआ जिसके बाद उन्हें गिरफतार किया गया था सीमा और सचीन अभी बेल पर है दोस्तों 13 मैं से 4 जुलाई कोई कम समय नहीं है जब खुलासा हुआ और वो भी सचीन से गलती हो गई जो वकील के पास चला गया नहीं तो शायद अभी तक किसी को पता भी नहीं चलता दोस्तों सवाल ये उड़ता है कि भारत के अंदर सीमा उसके साथ 4 बच्चे आ सकते है वो भी undetected यानी बिना पकड़े तो ऐसे तो हजारों पाकिस्तानी आ सकते हैं करना ही क्या है दुबई से नेपार की फ्लाइट लेनी है नेपार तो एक अलग कंट्री है अलग मुल्क है नेपार से चाहे पैदल, बाइक से, साइकल से, बस से कैसे भी आ जाए, कोन पूछ रहा है, लेकि यह कोई अकेली घटना नहीं है पाकिस्तानी जासू, शोशल मीडिया या ओनलाइन गेमिंग के जरिए भारत्यों को लुपाने वो प्रेम जाल में फसाने के कई मामने सामने आए है इस साइज जनवरी में पाकिस्तान के सिंध प्रांत की रहने वाली इकरा जिवनानी नाम की एक पाकिस्तानी लड़की ने उतर परदेश के 25 वर्षिय शुरक्षा गार्ड मुलायम यादत से शादे की इनका राज तब खुला जब केंद्रे जाज एजेंसियों की नजर इकारा पर पड़ी जो पाकिस्तान में अपने परिवार से संपर करने की कोशिश कर रही थी इसे पहले 8 अगस 2022 को एक पाकिस्तानी महीला और दो अन्मे को भारत के हैदराबाद में अपने प्रेमी से मिलने के लिए बिहार में भारत नेपाल सीमा से भारत में परवेश करने की कोशिश में पकड़ा गया था दोस्तो ऐसे मामले भहुत है यूएस स्टे डिपार्टमेंट ने साल 2018 में एक रिपोर्ट जारी थी जिसमें दावा किया गया कि नेपाल की सीमा फिलाल भारत में एंटरी के लिए जासुसों का सबसे पसंदीदा बोर्डर बन चुका है दोस्तो सीमा हैदर में जिस तरह से इंडिया की सीमा से लेटर एंटरी मारी है बिना प्रोपर जाच पड़ताल के बड़ी हैरत की बात है यानि इतने आराम से कोई भी आ सकता है दोस्तों देश के गरहे मंतरी रक्षा मंतरी को ये देखना चाहिए कि स्क्योर्टी का कैसे पालन हो रहा है नेपाल का रास्ता कैसे यूज हो रहा है जब सीमा चार बच्चों के साथ आ सकती है तो पाकिस्तानी आतंकी भी आ सकते है भारत सरकार को घुस पैठियों को रोकने का इंतिजाम करना चाहिए आपकी क्या राय है कमेंट कर ज़रूर बताए और बागी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की अवास